क्या आप सोचते हैं कि Facebook सिर्फ एक Social Media Peral Farm है? क्या इस बात को आप मानते हैं कि Facebook पर सिर्फ समय बरबाद होता है? अगर आप यही सोचते हैं तो इसको आपको फिर से एक बार सोचना पड़ेगा आज हम आपको एक ऐसी कहानी बताने वाले हैं जो नकिवल पेरना दायक होगी बलके आपके सपनों को हकीकत में बदलने की ताकत भी रखती है यह कहानी है एक ऐसे व्यक्तिकी जिन्होंने Facebook पर अफ्लेट मार्केटिंग करके महने के 5 लाख रोपे तक कमाए हैं जब भी हम Facebook की बात करते हैं तो यह अकसर एक Social Media परणफारम के रूप में देखा जाता है लेकिन यही परणफारम आपकी जीवन की दिशा और दशा दोनों को चेंज कर सकती है बिल्कुल बदल सकती है दिशा कैसे बदल सकती है अगर आपने Facebook पर अच्छे से काम किया ले आते हो तो यह आपकी दशा भी बदल सकती है आपको बरबाद भी कर सकती है आज हम आपको दिखाएंगे कि कैसे एक साधारन विचार और सहीर अन्नीती से इस व्यक्ति ने Facebook को अपनी कमाई का जरिया बना लिया तो चले सुरू करते हैं इस सफलता की यातरा से शुरुआत में हर किसी को लगता है कि यहां पर मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूं शिरिफ Reels देख सकता हूं वीडियो देख सकता हूं और फोटो पर लायक और कमेंट कर सकता हूं लेकिन जियए से उस व्यक्ति ने Facebook को देखा उसको समझा, उसने समझा कि अगर मैं यहाँ पर रिल्स देख सकता हूँ, फोटो पर लाइक कोमेंट कर सकता हूँ, जितो क्यों ना, मैं इसको एक ऐसा जरिया बना लूँ, ताकि मैं इससे अपनी कमाई भी कर सकता हूँ, तो उन्होंने ये निर्ने लिया कि फेस्बुक को एक प्राटफर्म के रूप में इस्तमाल करेंगे, जिससे वो अपनी कमाई को बढ़ा सकेंगे, शुरुवाती दिनों में ये कोई आसान नहीं था, जिसे कि सब के साथ होता है, ठीके न, तो धीरे-धीरे उन्होंने अपने फेस्बुक पर पोस्ट अफलोड करना शुरू कर दिया, रिल्स अफलोड करना शुरू कर दिया, और वीडियोस डालना शुरू कर दिया, जो कि अफलेट प्रोरक्का होता है, दीरे दीरे उन्हें विग्यापन चलना भी शुरू कर दिया ऐसे करकर कि वो काफी टायम बीच जाने के बाद दीरे दीरे से उनकों ग्रोथ मिलने लगी और उनकों काम काज आगे बढ़ने लगा ठीक है दोस्तों दीरे दीरे उनकी मेहनत रंग लाए उनके विग्यापन और प्रवावशली पोश्ट, रील और वीडियो से वो महिने के 5 लाग तक की कमाई करने लगे। इस लड़के की कहानी से हमें ये पता चलता है कि अगर हम regular fully planning के साथ काम करते हैं तो हम किसी भी चीज़ को आचीव कर सकते हैं और किसी भी चीज़ को हासिल कर सकते हैं नियंतरन परियास के साथ ठीके दोस्तों तो चलिए आप जानते हैं कि आप मने facebook marketing को कैसे सफल बना सकते है मैं यहां पर कुछ महतबून बाते बताऊंगा जो कि आपके लिए बहुत ज़्यदा फायदे मन्द होने वाला है ठीके दोस्तों अब इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना सबसे पहले आपको एक सही निस को decide करना है उसके बाद उस निस में आपको फोटोज अपल पर नहीं होते हो नमबर दो आपने content को high quality का बनाओ ठीके ना मतलब उच्चे गुनवत्ता वाली बनाओ ताकि आपके द्वारा साजा की गई सामगरी उच्चे गुनवत्ता वाली होनी चाहिए यह आपके followers को आपके subscribers को आकरशक करने और बनाय रखने में मदद करती है आपके product से related होगा ठीके ना जो कि आपको original बनाना है ठीके ना ऐसा मत करना कभी भी कि अगर मानलो हमने photos upload किया reels upload किया तो यहाँ पर बहुत तरह लोग क्या होता है कि हमारे photos में हमारे reels में हमारी videos में comment भी करते हैं तो ऐसा नहीं है कि वो comment कर रहे हैं और आप उसको देख photos में बताते हो reels के मारे बताते हो तो वहाँ पर क्या होगा कि आपको conversion आने के chances 100% तक यहाँ पर बढ़ जाता है क्यों क्योंकि वो आपकी नजर में आप उसकी नजर में एक brand हो मतलब आप दोनों एक दूसरे से connected हो तो इस बात का आपको खास खाल लगना कि कोई भी comment आपक को ऐसा नहीं छोड़ना है कि जिसका आपने reply अभी तक नहीं दिया है ठीक है दोस्तों नंबर चार facebook विग्यापन रन निती मतलब आप जो product को चूश किया है आपने अपने facebook पर upload करने के लिए या फिर youtube पर upload करने के लिए अगर आप वहाँ पर 8 चलाना चाहते हो अपनी photos का अपने reels का या फिर अपने product का मतलब परचार करना चाहते हो तो सबसे पहले आप अपने mind में एक बात को जरूर सोचना कि ये जो product मेरे पास है ये किसके लिए है क्या एक बच्चे के लिए है क्या ये कोई मतलब बुड़े इंसान के लिए है या फिर कोई जवान मर्द के लिए या फिर आउरत के लिए है या लड़की के लिए बच्ची के लिए मतलब ये किसके लिए product हो सकता है ठीक है तो जिसके लिए भी product होगा आपके पास तो उसी टाप की audience को वहाँ पर select करना है ऐसा नहीं है कि आपने मानलो product किया मतलब ladies वाला आपने वहाँ पर gents को भी ऐसे लगेंगे ठीक है दोस्तो इसलिए आपना एक रूपे भी आपको यहाँ पर जाय नहीं करना है आपको regular audience के साथ मतलब उस product को दिखाना है मतलब facebook को हमें महाँ पर बताना है कि यह जो मेरा product है यह श्रीफ gents के लिए है ठीक है यह श्रीफ gents के लिए है इसको आपको gents में काम करते हैं लागतार मेहनत करते हैं तो हम किसी भी चीज़ को आचीब कर सकते हैं और किसी भी चीज़ को हासिल कर सकते हैं अगर आप हाथ पहाँ दर के बैढ़े रहते हैं तो कोई भी चीज़ को हम आचीब नहीं कर सकते हैं और किसी भी सपने को पूरा नहीं कर सकते है इसलिए अगर आपको काम करना है Facebook पर अफ्लेट मार्केटिंग करना है उसको आप YouTube पर भी कर सकते हो Facebook पर भी कर सकते हो और Instagram में भी कर सकते हो इस कहानी को सुन करके अगर आपका अंदर थोड़ा सभी मोटिवेट पैदा हुआ होगा मोटिवेशन मिला होगा तो आप मुझे कमेंट में बताना मैं इस पर एक separate वीडियो बना दोंगा कि किस तरीके से इस वीडियो को बना जाता है ठीक है ना किस तरीके से रिसेच किया ज वीडियो बना करके आगे निकल जाता है इसलिए टाइम तो हर चीज में लगेगा ठीक है ना अगर आप यह सोचते हो कि मैं आज ही एक चैनल बना लेता हूँ आज ही एक पेज बना लेता हूँ ठीक है ना और मैं दो दिन तक वीडियो को अपलोड करता हूँ और मुझे काम साल भर लगेंगे दो साल लग जाएंगे पांस साल लग जाएंगे तब जा के कहीं कामयाबी मिलती है जो पीछे कामयाब हो चुके हैं उनसे हमें सीखना चाहिए उनको देखो कि पहले वो क्या थे टिग ना जो भी लोग इस फेसबुक भी दुनिया में इस यूटूब की दुनिया में, आज लाखों रुपे कमा रहे हैं, करोर रुपे कमा रहे हैं, लेकिन एक time वो ऐसा था, उनके पास भी zero चीज था, zero रुपिया था, zero followers था, zero subscriber था, मतलब उसके पास कुछ भी नहीं था, कई तो ऐसे हैं, जिनके पास खाने तक के पैसे नहीं थे, आपके पास त किसी भी मतलब चाहे बिजनिस करो चाहे आप आउनलाइन बिजनिस करो चाहे आप आउफलाइन बिजनिस करो एक मेना बिजनिस करके दो मेना बिजनिस करके उसका रिजल्ट हमें मिलता ही नहीं है जब तक हमें उसमें साल पर छे मेना नहीं देंगे हमें वहाँ पर नहीं मिलत इसलिए आप ये सोत रहो ना कि मैं एक मेना काम करके मुझे रिजल्ट नहीं मिलता है तो ये फेस्बुक की बेकार है यूटूब की बेकार है ऐसा नहीं होता है एक टाइम ऐसा आएगा जब वही महनत कफल आपको मिलने लगेगा ठीक है आप रेगुलर परियास करते रहो रे चैनल को स्ब्सक्राइब भी कर देना ताकि आने वाले और भी वीडियो में मैं आपके लिए ऐसे ऐसी वीडियो ले करके आता रहा हूँ ठीक है दोस्तों तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते है कि शेयर वीडियो में थैंक्यू सोमत